हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। क्लास नाइन से बच्चे टेंथ में आ चुके हैं और अब सबसे बड़ी कंफ्यूजन ये है, कुछ के पास बुक पुरानी होगी, किसी के पास नई होगी, तो आप देख भी रहे होगे कि सर कौन सा सही है। अब सीधी बात है, जो नई बुक आई है सीबीएसई ने जो लेटेस्ट रिलीज करी वही सही है, आपको उसी के अकॉर्डिंग पढ़ना है, ठीक है। लेकिन जिनके पास पुरानी है या कोई कंफ्यूजन है कौन सी एक्सरसाइज डिलीटेड है उस बुक से, तो वो मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। आप लोग टिक कर लेना अगर आपके पास बुक है और अच्छी चीजें समझ लेना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और नाइन्थ से टेंथ में आयो, बिल्कुल परेशान नहीं होना, इस चैनल पे आपको सब कुछ कंटेंट बहुत अच्छा है, आप एक बार चेक करोगे तभी आपको पता लगेगा, मैं सीधा बोलूं तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यार एक तो आप लोग आई होप आपने Syllabus देख लिया हो, कितने चैप्टर्स हैं उसमें, ठीक है, वो सब देख लिया हो। तो हमारा जो पहला चैप्टर है वो है रियल नंबर्स, और आप देख सकते हो इसमें कौन कौन सी एक्सरसाइज डिलीटेड है। एक तो 1.1 डिलीटेड है और 1.4 डिलीटेड है। तो ये 1.1 और ये 1.4 डिलीटेड है। जो नई बुक आ चुकी है मार्केट में उसमें ऑलरेडी ये डिलीटेड है, समझ रहा हूं। तो जिसके पास नई बुक है उसको डिलीट करने की जरूरत ही नहीं है, जिसके पास पुरानी बुक है उसको डिलीट करना पड़ेगा, क्रॉस मारना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन तो मैं तो कहूंगा जिसका बुक है तो वो लेके बैठ जाए, ठीक है, और मेरे साथ टिक कर लें क्या क्या क्रॉस हो रहा है। तो ये डिलीटेड है 1.1, 1.4। फिर से बोल दूं, जो नई बुक है उसमें ऑलरेडी डिलीटेड है, आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। अच्छा, अगर आपके पास पुरानी बुक नहीं है, ठीक है, नई बुक नहीं है, तो आप मुझे बता देना, उसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे डलवा दूंगा, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप कमेंट कर देना sir please provide new PDF, ठीक है, तो मैं डलवा दूंगा अगर आपके पास नहीं है तो। सेकेंड चैप्टर की बात करें जो कि हमारा पॉलिनोमियल है, जिसमें Deleted Portion है 2.3 एक्सरसाइज पूरी तरह से डिलीटेड है, और जो ऑप्शनल है 2.4 वो भी डिलीटेड है, ठीक है। नई बुक की अगर मैं बात करूं, अब कंफ्यूज मत होना, ठीक है, नई बुक में सब कुछ डिलीटेड है, ठीक है। बच्चे कई बार बताने के बाद भी थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। और आप लोग पहली बार अब नाइन से टेंथ, अब बोर्ड का प्रेशर, सब चीज आपको झेलनी है। पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन की बात करें तो यहां पे आपका 3.1 डिलीटेड, यानी ग्राफिकल मेथड डिलीटेड है पूरा, 3.5 डिलीटेड है, 3.6 डिलीटेड है, और फिर ऑप्शनल एक्सरसाइज भी डिलीटेड है, इसमें काफी कुछ डिलीटेड है। जरा ये चेक कर लें, ये बहुत छोटा चैप्टर बना दिया गया आपके लिए, ये हो गया। फिर इसके बाद हमारा आता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर नंबर 4, जिसमें एक्सरसाइज 4.3 डिलीट कर दी गई है, ठीक है। बुक निकाल लो यार, उसमें टिक क्रॉस कर लो। और अगर हम बात करें अरिथमेटिक प्रोग्रेशन जो कि चैप्टर नंबर 5 है, यहां पे कुछ भी डिलीशन नहीं है, मतलब कुछ भी डिलीट नहीं है, सब कुछ कोर्स में। अच्छा एक चीज और है, अब आप पढ़ाई करोगे तो यार आपको लगेगा यार कहां पे अच्छा कंटेंट मिलेगा, तो बेटा देखो एक चीज मैं दिखा देता हूं, एक बार ट्राई करना, आपको बहुत अच्छी चीज मिल जाएंगी। जो अपना चैनल है ना, इसकी प्लेलिस्ट में जाओगे, टॉपर्स प्लेलिस्ट, ठीक है, इसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यहां पे बेटा आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, हर चैप्टर के एमसीक्यू क्वेश्चन मिल जाएंगे। अगर यहां पे क्लिक करोगे ना बेटा पूरी प्लेलिस्ट खुल जाएगी। अगर मैं एक बार फिर से दिखा देता हूं, तो यहां पे आप देखोगे अगर प्लेलिस्ट पे क्लिक करें तो देखो पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। और अगर इसके डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो पीडीएफ भी अवेलेबल है। सोचो पूरे चैप्टर्स की पीडीएफ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सब कुछ अवेलेबल है, आप देख लेना एक बार, चीजें चेक कर लेना, ठीक है, बढ़िया से आपको हो जाएगी। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि चैप्टर नंबर 5 में कोई भी डिलीटेड चीज नहीं है, सब कुछ कोर्स में है। इसके बाद हमारा आता है चैप्टर नंबर 6 ट्राइंगल्स, जिसमें कि हमारा काफी कुछ डिलीटेड है, 6.4 डिलीटेड है और 6.5 भी डिलीटेड है, 6.6 डिलीटेड है, मतलब जो कि ऑप्शनल एक्सरसाइज है। तो ये सारी चीजें इसमें डिलीट हैं, तो ये थोड़ा सा आप देख लेना यार, काफी कुछ डिलीट हो चुका है यहाँ पे, ठीक है। अब आगे बात करते हैं यहाँ पे ट्राइंगल्स के बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, जिसमें 7.3 डिलीटेड है और ऑप्शनल एक्सरसाइज डिलीटेड है। तो मतलब काफी डिलीट हो गया इसमें भी, काफी मतलब डिलीटेड चीजें हैं। और अगर हम बात करें ट्रिग्नोमेट्री की तो 8.3 एक्सरसाइज डिलीटेड है। अगेन इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, पहले वाली बुक में 4 एक्सरसाइज है, नई वाली बुक में 8.3 है, तो कंफ्यूज मत हो जाना। ये पुरानी बुक का बता रहा हूं, अगर आपके पास पुरानी बुक है तो ये डिलीट कर लो, ठीक है। नई बुक में तो ऑलरेडी डिलीटेड है, तो प्लीज मिसगाइड मत होना, ठीक है। पर चलिए सोचो अरे सर ने आपने 8.3 डिलीट बताई, इसमें तो है, तो कंफ्यूज चैप्टर में भी ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। चलो अगर बात करें यहाँ पे एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री की, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन नंबर 16 डिलीटेड है, ओनली 6, एक ही एक्सरसाइज है कोर्स में और उसमें भी 16 क्वेश्चन नहीं करना है। सर्कल चैप्टर में कोई चीज डिलीटेड नहीं है। इसके बाद हमारा कंस्ट्रक्शन पूरा चैप्टर डिलीट ही हो गया, नई बुक देखोगे ना कंस्ट्रक्शन नाम की कोई चीज ही नहीं है। तो अगर पुरानी बुक है आपके पास या अभी मार्केट में नहीं आई है तो ये चैप्टर बेटा था 11, अब इसको हटा दिया गया है। तो एक्चुअल में पुरानी बुक में जो एरिया रिलेटेड टू सर्कल है वो चैप्टर नंबर 12 है, लेकिन जब आप नई बुक खरीदोगे ना उसमें ये 11 होगा। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा सही से मतलब गाइड मतलब गाइडेंस लेना, मतलब चीजें मैंने सारी बता दी हैं। नई बुक में क्या होगा, 10 के बाद चैप्टर के नाम भी बदल जाएँगे, क्योंकि 11 पूरा डिलीट कर दिया। तो जो वैसे चैप्टर नंबर 12 था पहले जमाने में, <laughs> ठीक है, अब वो 11 बन चुका है। तो जो कि पास पुरानी बुक होगी तो जो चैप्टर नंबर 12 है आप चैप्टर से देखिए तो आपको 12.1 डिलीट करना है, 12.3 भी डिलीटेड करना है, ठीक है। मतलब ना 12.1 करो ना 12.3 करो। इसके बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर 13 जो कि नई बुक में चैप्टर नंबर 12 होगा, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। नई बुक में ये 12 होगा, पुरानी बुक में ये 13 होगा, ठीक है। तो मैं पुराने के हिसाब से बता रहा हूं, जिसमें 13.3 डिलीटेड है, 13.4 डिलीटेड है, 13.5 ऑप्शनल एक्सरसाइज भी डिलीटेड है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं और आगे बढ़ूं तो हमारा स्टेट्स चैप्टर है जिसमें Deleted Portion जो है बेटा वो 14.4 का है, ठीक है। अगेन नई बुक में ये चैप्टर नंबर 13 होगा। और अगर बात करें हम अपने लास्ट चैप्टर प्रोबेबिलिटी की, जिसमें 15.2 एक्सरसाइज डिलीटेड है और नई बुक में ये चैप्टर नंबर 14 होगा। तो इस तरीके से सारे चैप्टर का मैंने बता दिया।
आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और ये आपके लिए बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट आता रहता है। आप लोग इस चैनल पे अच्छे से सब्सक्राइब कर लो, मैथ्स का डेटा आपको अच्छा मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है, अच्छा कंटेंट यहाँ मिलता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दूसरा, अगर आपको ये मेहनत लगी, देखो मैं सबसे जल्दी सारी चीजें आपको समझा दी हैं, क्या पुराने में क्या नए में है, ठीक है, और आपको सबसे पहले अपडेट कर रहा हूँ सारी चीजें। फटाफट यार वीडियो को लाइक कर देना और मुझे मतलब मनोबल मेरा बढ़ा देना कि आपके लिए अच्छा कंटेंट बनाना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।